कोरोना वाइरस की मामाली की चपेट में पुरी दुनिया के एक सो अठ्यान में देश आ चुके हैं और करीब चार लाग तेत्तर अजार लोग पॉजिटिव केसिज के रूप में सामने आये हैं और 21,334 लोगों की मृत्ति हो चुकी इसमें भारत में 621 लोग पॉजिटिव आये हैं और 13 लोगों की पॉजिटिव हुई है राजस्तान में 40 केसिज पॉजिटिव हुए हैं और आज एक व्यक्ति जो तेतर साल के थे नारहेंट सिंग वो भिलवाडा के रहने वाले थे मदू मेर से पिडिक थे, उनके ब्रेन स्टोक हुआ था और उनके किड्निया कराब हो चुकी थी वो भी इस बांगड अस्पताल में जहां से इन्फेक्शन पहला था इसी में तीन तारिक से ग्यारा तारिक तक अपनी दूसरी विमारियों के लिए इलाज के लिए भरती हुए थे इनका भी जब ये बेहोशी के अलत में थे तो सेंपल टेस्ट किया गया और ये पोजिटिव निकले थे आज उनका निधन हुआ है ये पहली मौत एक तरस से राजस्तान में हुई है राजस्तान में पोजिटिव केसिस का अंकड़ा पिछले तीन-चार दिनों में कुछ बढ़ा है विशेस तोर से भीलवडा, जुन-जुनू, जैपूर, और जोतपूर और प्रताबगड़, इन जिलों में विशेस ध्यान रखने की सरकार की मुहिम चली है गिलवडा में करीब 28 लाख लोगों के रहने का आंकड़ा है हमारे पास उसमें से 24 लाख की स्क्रीनिंग का काम चिकित सा इभाग ने किया है सेंपल्स भी वहाँ लिये गए हैं, उनकी जाच भी हुई है, अगले दो दिन में 700 सेंपल्स की जाच और हो जाएगी स्वास्त विबाग की टीमें जगे-जगे घूम रही है, रूरल एरिया में जो 4 लाख रूख स्क्रीनिंग से बचे हुए है अगले दो दिन में उनकी भी स्क्रीनिंग हो जाएगी इसी तरह से जुन-जुनों में पॉजिटिव केसे बढ़ रहे हैं तो वहाँ पे भी हमारी रैपिड रिस्पॉंस की टीमें और स्वास्त विबाग की टीमें लगातार प्रफ murder शर्वेलेस का काम कर रही है स्क्रीनिंग का काम कर रही है सर्वे हो रहा है राजस्तान में जिस तरह से पहला केस दो मार्च को आया और तब से ही मुक्यमंत्री जी विजिलेंट हो कर सेंकडों मीटिंगे किए दर्जनों वीडियो कॉन्फेंसे किये टास्क पोर्स बनाए गये है अभे कुमार जी जो हमारे सेकरटरी है उनके नेतरत में एक टास्क पोर्स बनी है एक टास्क पोर्स रोईक कुमार सिज्मी जी जो हमारे ACS है उनके नेतरत में बनी है 9-9-10-10 I.S. Officers को उनके साथ लगाया गया है उनके साथ R.S. Officers R.P.S. Officers को भी लगाया गया है ताकि राजस्तान में चिकित्सा विबाग की टीमें पूरी मुस्तेदी से Medical College से जुड़े वे अस्पताल हों चाए जिला अस्पताल हों पूरे राजस्तान में पूरी मुस्तेदी के साथ हमारी टीमें लगी हुई है चाहे screening का काम हो survey का काम हो चाहे उनको isolation में लेने की बात हो संदीद लोगों को चाहे उनको quarantine करने की बात हो एक लाग बैट quarantine के मुखिमंत्री जे ने निर्धारित किये वो हमने सुरक्षित रखे हैं पूरे स्टेट के लिए जाच की सुधा हैं बढ़ाई गई है पहले हैं जाच की सुधा थी नहीं अब 6 जगे पर जाच की सुधा है ही है 4-5 जगे पर और डवलप हो गई है मुखिमंत्री जी का सोच है कि हर जीला मुक्यालप है यह जाच की सुधा बढ़े कली डॉक्टर्स जो 700 पैदी समने बढ़ती की हैं उनको CMI सोच के अंडर में अलग-अलग जीलों में रिक्वाइर्मेंट की हिसाब से कोरोना वाइरस से लटने के लिए हमने कली उनको पोस्टिंग दे दिये राजस्तान में कोई आदमी भूका नहीं सोय यह मुखिमंत्री जी का संकल्प है और भूका ना रहे उसके लिए जो इंतजामात किये गए है बीपेल फेमली, स्टेट बीपेल फेमली एक करोड परिवार है उनके लिए दो महीने का राशन प्रतिव एक्ति पांच किलो यह एडवांस में जारी करने का आदेश हो चुका है करीब दो अजार करोड का बजट मुखिमंत्री जी ने इस बिमारी से लड़ने के लिए अभी प्राणित तोर पर रखा है दूद की उपलकता सुनिसित की गई है सबजियों की दुकान कुली गई है राशन की दुकान कुली गई है अब इसमें जो सप्लाइचेन है वो गर बढ़ा रहा था करी निर्देश दिये गए है कि सप्लाइचेन उनकी बराबर चलती रहे ताकि दुकानों पे जहां से सामान आता है, वो सामान बराबर आता रहे, लेकिन अनावश्य गुरूप से किसी को घर से बार नहीं निकलने की हिदायत हमारी है, सरकार चाहती है कि बिनाकारण अगर आप सोशल डिस्टेंसिंग रखेंगे, तभी हम इस पे काभू कर पाएंग गया है कि आप दे सकते हैं सबजियां गरों में जाके, किसी भी परकार की कोई दिक्कत नहीं आए, अभी हमारी जो पड़ोसी राज्यों से सिरोई और जालोर में और बांसवाणा डूगतपूर की अरिये से पैदल हजारों की संक्या में आ रहे हैं, मैं तो वहाँ जिस तर हजारों के संक्या में लोग आ रहे हैं, व्यवस्ता ये की गई है, जिले में कंट्रल रूम है, हैस्डिय मुख्याले पर कंट्रोल रूम है, तैसील मुख्याले पर कंट्रोल रूम है, हमारे गाउं में जो सर्पंच है, पूरू सर्पंच है, पटवारी है, ग्राम से में कह कर्मी हैं। उनसे हमने अनूत किया कि आप तत्काल इन जो हमारे मिर्स इस बने हैं कंट्रोल नुट्र नुट्रो नुट्रोल वाले बाल hm आप जो बाहर से राज्जों से आने वाले लोग या विदेसों साने वाले लोग उनकी सूचना देख ताकि चिकित्सा एंवागतißtा की टीम जाके अनकी स्क्रीनिंग का काम कर सके ये कम्यूनिटी स्प्रइट के खतरे से हम बच सकें वैसे वरॉल राजस्तान मिस्तिती नियंतर में हमारे जो चिकित्सा कर्मी है नर्सिंग स्टाफ है अपनी जान जोकिम में डालके और वो लोग आम आदमी के जिंदगी बचाने में जुटे हुए हैं महरबानी करके उनको परिशान कोई नहीं करे चाहे वो मकान वाली हो चाहे वो अस्पतालों में काम कर रहे हैं वहाँ इलाज कराने वाले लोग हो उनके लिए भी 25 करोड की रासी मुक्यमंत्री जीना अलग रखी है जैपूर में एक करोड जेला कलेक्टर को आपाथ स्थीती के प्रबंदन के लिए दिये गए हैं संभागी मुक्याले के जो जेला कलेक्टर से उनको 55 लाग रुपे दी गए हैं और जो अन्य जीले हैं उनके जेला कलेक्टर सको 50 लाग रुपे दी गए ये पुनर भरित होता रहेगा जैसे ही ये खर्च होगा और पैसा दी रहा जागा कोविड-19 के लिए जो मुक्यमंत्री जीने साहिता कोश बनाया है उस कोश में भामाशा, दान दाता, हमारे राज्य कर्मचारी और जो भी आम आदमी है वो दिल खोल के दान कर रहे हैं मेरी ये प्राप्ता है कि ये आपाथ स्तीती के प्रबंदन के लिए ये फंड मुक्यमंत्री जीने बनाया है दिल खोल के आप इसमें अपना सेहुक करिए ताकि आने वाली चुनोतियां उनसे मुकाबला करने के लिए बैतर विवस्ताय हम कर सके बारे सरकार और राज्य सरकार मिलके किसी तरह से इस चुनोति का मुकाबला करेगी और आम आदमी की जिन्दिकी बचाएगी जो हमारे गाय है पशू है पशू दान हमारा उसके लिए चारे की परियाप्ति ववस्ता के निर्देश दिये गए हैं जो हमारी पक्षी है उनके लिए दाने की परियाप्ति ववस्ता करने के निर्देश दिये गए हैं और जो आवारा पशू हैं, जो घूम रहे हैं, उनका जीवन बचाने के लिए भी आवश्यक दिशा निर्देश दिये गए हैं। 24 गंटे विभाग की टीमें सरकार की वो इस बात में मोनिटरिंग कर रही है। और माइनुटली हर चीज को देखा जा रहा है, किसी चीज की प्रदेश में कमी नहीं रही है।